आज ही के दिन 8 नवंबर 2016 को नरेंद्र मोदी ने तुगलकी फरमान जारी करके नोटबंदी लागू की थी। वैसे तो BJP हर चीज का उत्सव मनाती है, ये दिन वो दिन फलाना दिन ढिमकाना दिन, नोटबंदी दिवस नहीं मनाते हैं। कभी सोचा है क्यों नहीं मनाते हैं? इसलिए नहीं मनाते हैं क्योंकि महामानव की ये जो तुगलकी फरमान वाली नोटबंदी थी, इसने हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था को तबाह कर दिया। निवेश उपभोग बंद कर दिए, कल कारखाने बंद कर दिए, नौकरियां नष्ट कर दी। और इससे हासिल क्या हुआ? सर्वप्रथम तो उस समय जो 8.2% की ग्रोथ थी उसको आधा करके 4.1% पर ले आए। उसके बाद कहा गया कैशलेस इकोनॉमी बन जाएगी। जब नोटबंदी हुई थी तब कैश इन इकोनॉमी करीब करीब 13 लाख करोड़ था, आज 36 लाख करोड़ है, ऑलमोस्ट तिगुना हो गया है। उसके बाद कहा गया इससे और भी फायदे होंगे। नोटबंदी में साढ़े पंद्रह लाख करोड़ के आसपास रुपए की नोटबंदी हुई थी। सारा पैसा बैंकों के पास वापस आ गया, सिर्फ 10,720 मतलब 0.7% पैसा वापस नहीं आया। और कमाल की बात यह है कि आरबीआई ने नोटबंदी करने में, नए नोट छापने में इससे कहीं ज्यादा पंद्रह-बीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए। वापस जो नहीं आया वो 10,720 करोड़ था, खर्चा करीब करीब पंद्रह-बीस हजार करोड़ का हो गया। क्या टेरर फंडिंग बंद हुई जो एकदम भरा गया था? बिल्कुल नहीं हुई, क्योंकि आतंकी हमले आज भी हो रहे हैं। नरेंद्र मोदी ने नोटबंदी क्यों की थी, इसका सिर्फ एक जवाब है, अपने पूंजीपति मित्रों को फायदा पहुंचाने के लिए। क्योंकि जिन 100 लोगों की मौत हुई नोटबंदी की लाइनों में खड़े रहकर अपने पैसे के लिए, उसका जवाबदेह कोई नहीं है। अब शायद आप समझ गए होंगे कि इस देश में नोटबंदी दिवस क्यों नहीं मनाया जाता है।